आप सबी का हार्दिक स्वागते अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं क्या है तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आप मारी लेटस्ट वीडियो को देख सकें स्टाट करते हम एयरली प्रेडिक्शन ओफ पाईसेस असंदेंट 2021 मेन लगन के जातकों के लिए 2021 का संपूर्ण भविश्यकतन कैसा जाने वाला है आपके लिए 2021 क्या चीजी लाबकारी होगी और क्या हनी करा किन किन बातों का आपको धियान रखना चाहिए आईए देखते हैं सबसे पहले हम बात करते हैं अगर आपके यहाँ पर 12 नमबर लिखा हुआ है तो आपका मीन लगन है तब ही यह वीडियो आपके लिए लाब पर दोगा तब ही भविश्यकतन आपके लिए होगा अब सबसे पहले इसको जानने से पहले हम पहले मीन लगन के जात कोगा थोड़ा सो सुभाव व्यक्ते तो जान लेते हैं तीके मीन लगन ये इस लगन में जो स्वामे बनते हैं जो लगन लोड बनते हैं यहाँ पर क्या होते हैं यह गुरू होते हैं गुरू ग्यान के का र जाते हैं, तो कही नशकी नशकाले कारण या, देिस कारण सती है, Hasmud Andarwhat, तो यह आजाएगा, और सब्सक्ति आगए, पहित बावर चलि aren't यह कुनो when you can say this. एक ही कारेच्षेत्र के अगर बात करें तो बैटकर एक ही जंगे रहकर और साथ-साथ मतलब गुम फिरकर काम करना पसंद होता है अठात कारेच्षेत्र में इस्थित्ता के साथ बदलाव भी ऐसे वेक्तिवों जात्वों को पसंद होते हैं आपके लव लाइफ में आम तोर पर देखा जाता है मीन लगन के जातकों के लिए ड्याल नेचर दूदी सुभाविक गुन जो है इनका होता ही होता है अब यहाँ पर अगर हम बात करते हैं पहले गोचर में बात करते हैं कि ग्रह क्या इस्थित्ती में है और जो यह Är-अली प्रेडिक्शन होती है वह हम जो है मेजर प्लेनिट्सु नुँथ है आर्था जो प्लेनेट जो गर है एक ही राशी में दिर्ग काल तक गोचर करते हैं उनके आधार पर होती है अब यहाँ पर शनीदेव की बात करते हैं आप सबही जानते कि शनीदेव ड़ाइव वरुष तक जो है एक ही राशी में रथती है और इनका तो शुबाव ही है शने बात करते हैं यहाँ पर राहू और के तुकी आगर हम बात करें तो राहू के देखे वाइस सितंबर 2020 से 12 अप्रेल 2022 तक राहू वरिश्यब राशी में और कितू व्रिश्चिक राशी में गोचर कर रहे हैं और मीन लगन में अगर हम देखते हैं तो वरिशब राशी प्राकरम भाव तृत्य भाव में आती है और वरिश्चिक राशी नवम भाव में आती है तो यहाँ पर राहू गोचर करेंगे और यहाँ पर कीतु गोचर करने वाले हैं और राहू केतु डेड़ वर्ष तक जो है 18 तक एक ही राशी में गोचर करते हैं, बात करते हैं गुरुग्रे की, गुरुग्रे 19 नवंबर 2020 से 5 अप्रेल 2021 तक मकर राशी में मार्गी होकर गोचर कर रहे हैं, और गुरुग्रे की अगर हम बात करें, गुरुग्रे सकुंडली के लगनेश बनते हैं, साथ सतकरम भाव के स मकार राशी में मार गोचर करेंगं फिर पर यह कुम राशी में मार गड़र 221 सर्व पुने में मर 27عد में 271 तो कsi पर अधिकार उस पर विचार करते हैं सबसेठेहे पहले विचार करते हैं कुंगी में लगनेश रहने वालाय है को आपकार हो जिससत्ती है करते हैं मेन लगन में करते हों कहां पर कर्म और आपके सुआमी हों नुख सब्सक्राइ систем कोOur Idhungs लगनेश का लगनेश हैं तो लगनेश का लाब भाव में जाना तो कहीं न कहीं इस समय में आपके लाब में व्रद्धी ही करने वाले हैं साती ये भाव क्या होता है चाचा से समंदित होता है और सासत ये भाव जो होता है आपके मित्रो से समंदित होता है वो लाव भाव के सौामी के साथ ही बैट गए है तो कहीं न कहीं लाव की तो वरद्दी होगी होगी आप इतने समय से अगर अगर प्रशान भी थे तो अगर आपकी जोब नहीं थी तो वो सब आपकी हो जाएगी वेपार अभी अच्छा चलेगा ये सब चीज़े आपके जीवन में आ जाएगी अब हो क्या रहा है क्योंकि यहां पर बैठे गुरु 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 कि अगर हम बात करें पांच्वी दर्ष्टी प्राक्रम भाव पर श्रेष्ट प्राक्रमी बनाएंगे सात्री दर्ष्टी के अगर हम बात करते हैं तो सात्री दर्ष्टी कहां पर पढ़ेगी आपके ज्यान भाव पर जिसको संतान भाव भी कहते हैं और आपके प्रेम संबंदों के भाव पर पढ़ेगी तो यहां पर आपको लाब देने वाली होगी और क्योंकि यहां पर भाव से partnership का विचार होता है व्यपार का विचार होता है इस भाव पर परप्ढ़ने से आपके घर दाम पत् les वे कोई समस्य चल रहे थी थो वो समस्य अधूर हो जाएगी आपके partnership में कोई nat grocery चल रहा था वो समस्य अधूर हो जाएगी तो कहीं नगे आपके मित्रों से आपको लाव हो सकता है और मित्रों के साथ पार्टनर्शिप हो सकते हैं और वो पार्टनर्शिप भी क्योंकि यहाँ पर 12th house का भी संब्द मनाया है द्वादश भाव का भी संब्द मनाया है क्योंकि शनी देव लाव और द्वादश भाव के स्वामी बनकर लाब भाव में बैटे हैं और लगनेश के साथ बैटे हैं तो कहीं न कहीं अगर वो पार्टनर्शिप की भी अगर हम बात करें तो वो हो सकता है विदेश से या फिर जनमिस्तान से दूर जाकर आपको लाब देने वाली हो यह सब चीज़े आप देख सकते हैं चाचा के साथ बेटेशिप होने के यहाँ पर योग बनते हैं इस तरीकी किस्तती बनती है अब देखें यहाँ पर अगर हम बात करते हैं कि अब यही लगनेश जो लगनेश अभी ल लगनेश जो लाब भाव में बैटे थे अब वही लगनेश कहां चली जाएंगे 12 अउस में क्योंकि हाँ पर कुम्ब में मारगी हो है 5 अपरेल 2021 से 14 सितंबर 2021 तक कसमे की बात करें तो लगनेश कहां जा रहे हैं 12 भाव में कभी भी लगनेश का 12 भाव में जाना हम थोड़ा ट्रेंट बन गया है फोरण जाना जो है वेक्ति को बहुत अच्छा लगता है वेक्ति एपनी समाज में भी कहता है कि मतला समाज में भी उसकी एक तरीके से सम्मान बढ़ जाता है लेकिन पहले के समय में इसको गरदेश निकाला इस तरीके की भी सूची में रखते थे तो क लगनेश आपको 12 विचार होता है खर्चे का भी विचार होता है तो खर्च का पैमान आपका बहुत सकता है लाब तो आएगा क्योंकि लाब भाव का स्वामी लाब भाव में बैठकर आपके जीवन में लाब की व्रद्दी करने वाला होगा लेकिन जो लगनेश जब 12 25 अपरेल 2021 से 14 सितंबर 2021 आपको अपनी हेल्थ के लिए भी ध्यान रखना होगा क्योंकि वहां पर जाकर हेल्थ इस्यूज भी कितनी बार क्रियेट हो जाते हैं साथ साथ तेकि गुरू क्योंकि यहां पर लगनेश जो मनते गुरू गुरू जैसा अगरे जब 12 वाव में जा हाँ में आप उस समय कहर्च कर सकते हैं क्योंकि 12 वाव से यह यहां से 5 वॐ होसी में हो इसें शिक्तवीद्य का भाल है जो है यहां से 5 वह ज्चर में दिकार प्यांक होugen तो हो सकता है ऐसे समय में आपका देखे है आध्यात्मे कुरुजान हो जाना और आध्यात्मे कर्म कांडों में धार्मे कर्म कांडों में आप रूची लेकर या दान धरम में आप पैसा दे सकते हो व्याइक कर सकते हो खर्च कर सकते हो तो यह इस्ततियां आपर बनती है और यहाँ पर बैठे गुरु की अगर आप तो यह आपको फायदा ही देंगे मतलब जो है अगर मतलब हेल्थ इस्यूस है आपको आपके बोधिक स्थर के साब से जो है आपको बचाने का ही परियास करेंगे तो आप यहां पे समझ सकते हैं आप थोड़ा सा हेल्थ के लिए केरफुल रहना लेकिन गुरु घ्रया आपको है थोज़ार 1 से llev करे मिस्देव समय रहने वाला हे आप हम बात करते हैं यहां से यहां से चैज़े हम क्या देखते हैं यहां से समय में विक्ठी का जो अगर कोई जैसे गॉल्ड वगारा होगा इस तरीकी की चीज़े जो है और कंवर्ट कर देता है कर्म भाव का जो धन है widget यहां पर अब ये जो समय है आपके लिए इतना positive time है कि अगर आप करम चेतर में महनत करोगे करो धूंद चुली तरह के यहां पर रहेगी और साथ-साथ जो है बहुत अच्छा टाइम रहने वाला है आपके करम चेतर के लिए कि करम चेतर में आप जितनी महनत करोगे उसका आपको जो लाब पूंते आपको मिलने वाला है तो यहाँ पर करमेश का संबन भी आपके लाब भाव से बना है तो ये भी आप यहाँ पर चेक कर सकते हैं आपको जो है लाब मिलने वाला है और शनी देव बस यहाँ पर क्या होगा जो आपका खर्च बताया है आपको कि अगर गोल्ड है आपके बास चांदी वगरा है या फिर कोई भी अचल संपत या प्रोपर्टी वगरा है उसको आप आपको आपको कारई्हियो है अपने करम इस्तान में वेश कर सकते हैं आप तीसरी दृष्टी से आपके लगन को ही देख रही है तो आप शनी देव का सुबाव जानते हैं शosphographic की देखार्व कारिमे की दोए तो नहीं होगा, थोड़ा सा विलम हो सकता लेकिन यहां पर जादा नहीं लगेगा यहां पर प्रहिना C沒 अच्छे ही दोटा सार को यहां ुप्य थिव. यहां पर स्वगराई शनी की है आप नहीं गर में बैट कर देख रहे हैं लेकिन यहां पर चार नमर्ड चंद्रमा की शत्रू होने के कारण यहां पर होता क्या है कि जब शनी देख सकते हैं प्रेम के मामले में फाइदा होगा या ज्यान के मामले में फायदा होगा, ये सब चीज़ आप देख सकते हैं, प्रेम के मामले में फायदा होगा, फरन्तों जब गुरु आपकी कुंडली में बारवी भाव में चले जाएंगे, तब जब शनीदे अकेले बैट करें, आप पर शनीदे बैट कर जो है, इस भाव क देखेंगे, तो हो सकता है, संतान से समंदिद आपको समस्या का सामना करना पड़ सकें, या ज्यान के चेतर में आपका मन कम लगना, या फिर, यहाँ पर होगा क्या है, कि शनीदेव की दर्ष्टी जब ज्यान भाव पड़ेगी, तो कहीं न कहीं आप रिसर्च किसी चीज क खोज में, क्योंकि शनी का स्वाव एक तरीके से खोज भी दे दिता है, व्यक्ति जो है खोज में जूड जाता है, किसी चीज के गहराई तक जाता है, तो यहाँ पर यह भी इस्तती बनती है, तो ग्यान के चेतर के अगर हम बात करें, तो ग्यान के चेतर में व्यक्ति जो ह जिनके कारे में वेवधान आ रहा था तो वो समय आपके लिए जो है श्रेश्ट है कौन सा समय जब गुरु यहां पर बैटे तो यह वैरी बैस्ट टाइम रहेगा क्योंकि कौन सा टाइम रहेगा यह टाइम रहेगा 19 नमबर 2020 से 5 अपराल 2021 से 14 सेप्टेंबर 2021 से 20 नमबर 2021 तक का समय अच्छा रहने वाला है तो शनी देव की सात्वी दृष्टी यहां पर आप समझ सकते हैं प्रेम संबंदों में थोड़ी से समस्या बन सकते हैं यहां पर हो सकता है यहां पर किसी भी तरीके का मदबेत इस्तती बन सकती है और संतान के मामलों में ये जब तक शनी देव की बात है उनके लिए अगर गुरू रहेंगे जब तक हम आगे डिस्कस कर देंगे यहाँ पर विचार कर देंगे इसका भी बता देंगे आपको कौन से समय में जाता समस्या रहने वाली है और सासा यहाँ पर स्वास्ते में भी थोड़ा सा यहाँ पर स्वास्ते को ले कर भी है आपको जो है चिन्तित्रानी के आपर शक्ता नहीं है यहाँ पर शनी देव को बचाओ करने वाले हैं तो कुल मिलाकर यह सवास्ते की अगर हम जो बात करेते हैं तो थोड़ा सा है केरफुल नेनी की जुरत जब इस समय गुरू घर है 12 ताउस में जाएंगे है आने था जो है यह सही इस्तिती रहने वाली है आपके लिए तो यह बेरी बेस्ट टैम रहेगा लेकिन लोजिकल तरीके सा समझने की जादा कोशिश करओंगे उनमें खोज करने की जादा कोशिश करGOंगे कि ये बात कही, तो कही कैसे ये आया, तो आया कैसे सब कुछ समझने की गहराई से समझने की यहाँ पर आप कोशिश करने वाले हो और यहाँ पर थोड़ा सा पिता के साथ मदबेट की सति, या पिता के साथ आपको एक एसंतो शुत्पन हो सकता है यह आप यहां पर जान सकते हैं उसके बाद अगर हम बात करते हैं यहां पर तो राहु जो है राहु की दृष्टी आपके जो है कही ना कही लगन यहां पर राहु की नवी दृष्टी जो है आपके लगनेश पर भी पड़ेगी तो यह समय प्रिक्षाओं में आपको सफलता मिलने के पुन रूप से योगदान रहने वाले हैं क्योंकि शनीदेव क्या है शनीदेव रिसर्च के यहां पर गुरू भी जुड़ गया तो यहां पर क्या है आप मेहनत भी करोगे और सासत ग्यान भी आपके साथ है और सासत इसका संबन्द आपके ग्यान भाव से भी बना है और आपका संबन्द यहां पर करम छेतर से भी बना है करम छेतर से दूसरा भी हुआ है अर्थात करमों से लाब भी हुआ है तो overall सब चीज़ों का अगर मिलाए जाए तो यहाँ पर आप जान सकते हैं अगर आप करम छेतर में जो है या फिर आप किसी भी तरी के ज्ञान से समंदित छेतर में भी आप कुछ कोशिश कर रहे हैं तो उसमें आपको यहाँ पर लाब मिलने के पुन्रूप से चांसेज हैं योग हैं अब हम बात करते हैं देखिए मित्र या चाप्चा से भी आपको लाब मिलने के चांसेज हैं उनसे पार्टनर्शिप से भी लाब है उनकी और समाज के साथ जुड़कर क्योंकि यहाँ पर ग गोल्ड हो गारा आपकी पास है अगर है तो वो कही ना कहीं आप उसको खर्च करके मदला उनको जो है उनसे पैसे लेकर जो है आप उनको जो है बिजनस में या फिर वेपार में अपने मलग इसमें इन्वेस्ट कर सकते हैं यह यहाँ पर योग बन रहे हैं साथी क्योंकि लगनेश 12 आउस में भी जाने वाले हैं तो विदेश यह जनम इस्तान से दूर जाकर यह भी आपको फायदा होने वाला घर के बड़े बुजर्गों पर खर्च या तर्थियात्रा हो सकती है आकेला पन महसूस कर सकते हैं आध्यात्म के दुनिया में जाना यह स उस समय में जब इस वाली कुंडली के सबसे देखा जाए तो जिस समय लगनेश 12 आउस में जाएगा उस समय करम भव का स्वामी भी गुरु ही बनते हैं और उसका सम्भन्द भी कहां से हो जाएगा गुरु का संबंद हो जाएगा आपके बार विभाव से तो कहीं ना कहीं करम चेत्र में वेक्ति को कहिने अपमानित भी होना पड़ता है ऐसी इस्तती में देखा गया है तो आप इसको थोड़ा सा केरफुल रहे साब नहीं क्या हरी केस में होगा जिनकी कुंडली में थोड़ा सा जो यह सब बाते जो हैं अगर आपके क्योंकि बात सिर्फ गोचर से को दियान में रखे गई बताई गई है अब इनके लिए आपके बर्थ चर्ट में ग्रह की क्या इस्तती है उनका भी विशेश महत होता है किवल यह एक स्टेंडर बात हो गई क्योंकि यह मीन लगन के सभी जात्कों के लिए इलाग हो रहेगी तो इसका परवाव भी पड़ इस्तति भी बन सकते है यहां पर जाए यहां पर 60 स्मय में संतान से समय का सामनार या पर बन सब्सक्राइब को सिर्की विए एक जब इस्तति बने गी यहाँ पर पर यहाँ तो हो सकता है कि जब वेक्टि बास गेंज गय जादा होने लगे तो हो सकता है उसका जक्यान में कम लगने लगें इस तरीकी इस्तति हो जाती है व्यक्ति के साथ जो है वैसे आध्यात्म के तोर पर यह समय ऑवरल जो पूरा टाइम है अच्छा समय है जो है और हम बात करते हैं कि कारे में बस विलम जो होगा वो थोड़ा विलम होगा क्योंकि शनीवेव की दरश्टियां पर समदरश्टियों के कारण विलम तो होगा लेक पर परतियोंगी से काफी तोह जा सकते हैं अब ऐसा क्यों का देखी अगर हम बात करें राहू की आencithan के मामा का चत्रो का विचार होता है अपके और इस भाव से अगर हम चलते हैं एक, दो, तीन, चार, पांक, छे, साथ, आट, नो, दस अर्थार इस भाव से दसवे भाव में क्या है राहू है और आप सभी जानते हैं कि राहू जिसके दस में होता है उसके साथ जो है मतलब उसके करम चेत हाट, तो आप यहां पर यहां पर क्या हों राहू आपके लिए नहीं है यह जो है आपके जो है competitive क्योंकि यहां से competition का विचार होता है competitive का विचार होता है तो यहां से जो आपके प्रतियोगी हैं उनका विचार होता है शत्रू का विचार होता है और इनका विचार होने की करण जो है और यहां पर मामा मौसी का विचार होता है तो आप देख सकते हैं कि इस वाले समय म मामा मोसी के करम चेत्र में एक बड़ी उनती आप देख सकते हैं आपने शत्रू के शत्रू आपको आगे भढ़ते हुए भी दिखाई देंगे तो यह सब आप यहाँ पर देख सकते हैं या फिर आपके जो परतियोंगे आपके लेकिन यह ने कि अपने लेवल से अपने लेवल पर करम चेत्र में जाते हुए दिखाई देने वाले हैं यह सब हम यहाँ पर कह सकते हैं और साथ-साथ-साथ देखिए रहु अभी यहां पर होगा कि वे उनती भी करेंगे साथ-साथ-साथ-साथ-साथ-साथ-साथ-साथ-साथ-साथ-साथ-साथ-साथ-साथ-साथ-साथ-साथ-साथ-साथ-साथ-साथ-साथ-साथ-साथ-साथ-साथ-साथ-साथ-साथ-साथ-साथ-साथ-साथ-साथ-साथ-साथ-साथ-साथ-साथ-साथ- स्जीन से और चोटे भाई भैंझ आपको थोड़ा सर देखते हैं तो कहीडीbell आइसा हो भुषग कख़े जो maior ने अपके जीवन प्लानिंग है उसको चुपन होना चाहिए अनिता झाली में है समझ से उत्पन हो जाएगी कुल मिलाकर आपके लिए 2020 बैस्ट ही जाने वाला है क्योंकि बहुत अच्छी यहाँ पर इससे थी है लाब भाव का स्वामी लाब भाव में है लगनेश का भी लाब भाव से संब्ध बन रहा है करम छेतर का भी लाब भाव से संब्ध बन रहा है ओवरोल ले टाइम पीरिड आपके लिए बैस्ट है इसमें आपको अगर आपके वे दर्शक जो एस्टो लवर्स हैं जो जो तिश्री में बहुत आदी गिरुची रखते हैं जो अपनी बातों को इसमें रखना चाते हैं कुछ एड़ उन करना चाते हैं इसमें जो है कुछ विशेश प्रेडिक्शन अपने आप से देना चाते हैं वो भी कमेंट सेक्शन में दे सकते हैं वीडियो अगर आपको अच्छा लगा वीडियो को लाइक कीजिए शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए जैम आता दी